नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर AlgoCrab के वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, आज के वीडियो में हम बात करेंगे स्ट्रेटजी टेस्टिंग की। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, क्वेश्चन ये है कि स्ट्रेटजी टेस्टिंग क्या होती है, तो उसका मैं आपको बताता चलूँ। जिन लोगों को पता है उनको तो मालूम ही है, जिनको नहीं पता मैं उनको बताता चलूँ कि स्ट्रेटजी टेस्टिंग का मतलब होता है कि जो आपके पास हिस्टोरिकल डेटा अवेलेबल है किसी भी सिंबल का, किसी भी चार्ट का आपके पास पुराना तीन महीने, छः महीने, साल का डेटा है, उस डेटा पे अपने इंडिकेटर को अप्लाई करना और उसका रिजल्ट चेक करना कि वो किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, यानी कि प्रॉफिटेबल है या नहीं है, है तो कितना है, रिस्क रिवार्ड कितना लगा के क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं, वो सब तरीके से टेस्टिंग करने को हम बोलते हैं बैक टेस्टिंग। ठीक है, तो बैक टेस्टिंग करके हमें ये श्योरिटी मिल जाती है कि पुराने छः महीने से लेके एक साल के पीरियड में वो इंडिकेटर या वो स्ट्रेटजी किस तरीके से परफॉर्म की और उसमें प्रॉफिट रहा तो कितना रहा, तो उससे हमें ये अंदाज़ा लग जाता है कि आगे हमें इस स्ट्रेटजी के थ्रू जाना चाहिए ट्रेडिंग करने के लिए या नहीं जाना चाहिए। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है ये जो स्ट्रेटजी टेस्टिंग होती है, क्योंकि अगर हम किसी ऐसे इंडिकेटर के थ्रू काम कर रहे हैं जो कि हमें पिछले तीन महीने छः महीने में प्रॉफिटेबल नहीं दिख रहा है, तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे कि हमारे प्लेटफॉर्म पर AlgoCrab में हमने बैक टेस्टिंग ऐड किया है, लेकिन अभी वो इतना एफिशिएंट नहीं है बिकॉज हमारे पास हिस्ट्रिकल डेटा ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। तो हमारे प्लेटफॉर्म पर जो यूज़र्स आते हैं वो इसको अच्छे से इस्तेमाल नहीं कर पाते। इसके लिए मैंने एक ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ और इस वीडियो में मैं आपको प्रॉपरली बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी स्ट्रेटजी को टेस्ट कर सकते हो, या फिर अगर पा, आपके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है तो उसे किस तरीके से बना सकते हो या फिर बनवा सकते हो। तो सबसे पहला काम हमें दोस्तों करना होता है कि हमें जाना होता है Trading view पर। तो हम सबसे पहले Trading view पे जाएंगे। यहाँ पर हम लिखेंगे Trading व्यू डॉट कॉम, ये आ गया। ठीक है, उसमें हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलता है प्रोडक्ट्स का। प्रोडक्ट पे क्लिक करने के बाद हमें जाना होगा चार्ट्स पे, सुपर चार्ट्स लिखा हुआ जो। जब हम इस पर क्लिक कर देंगे तो हमारे को चार्ट खुल के दिखेगा। अब चार्ट्स में जो होता है दोस्तों, वो प्रॉपर एक मिनट, पाँच मिनट, डेली, वीकली, मंथली, ये सब आपको टाइम फ्रेम मिलते हैं। इनके हिसाब से आप कोई भी टाइम फ्रेम सेट कर सकते हो। उसके बाद हमें जाना होगा इंडिकेटर्स के सेक्शन में। जहाँ पर इंडिकेटर्स में जाएंगे तो यहाँ पर Trading व्यू की जो फॉर्मेशन, मतलब Trading व्यू में जो इंडिकेटर्स होते हैं उनको हम स्टडी बोलते हैं, और Trading व्यू में जो स्ट्रेटजीज़ होती हैं उनको हम स्ट्रेटजीज़ ही बोलते हैं। तो स्ट्रेटजीज़ में आप देख सकते हो ये अलग-अलग स्ट्रेटजीज़ यहाँ पर अवेलेबल हैं। ठीक है, moving average, crossover, M A C D वगैरह वगैरह, parabolic S A R, pivot, R S I की स्ट्रेटजी भी है, सुपर ट्रेंड की स्ट्रेटजी भी है। बहुत सारे लोग जैसे सुपर ट्रेंड यूज़ करते हैं। तो आप जैसे आप यहाँ पर आके क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का ऑप्शन आएगा ज्वाइन फॉर फ्री का। इसमें आप अपने गूगल के अकाउंट से या किसी से भी अकाउंट से आप लॉगिन कर सकते हो।
Trading व्यू का जो प्रो सब्सक्रिप्शन है, इसलिए मैंने यहाँ पर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन किया हुआ है। टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करने के बाद जो है ये लॉगिन करने देता है, लेकिन अगर आपके पास टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज़ वो जब आप Algo Trading करने जाएंगे तो आपको ज़रूरत पड़ेगी, अदरवाइज़ आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिंपल आपको वही प्रोसेस यूज़ करना है, आपको चार्ट्स पे जाना है, तो सिंपली आपको यहाँ पर जाना है। ये अब जैसे सुपर ट्रेंड हमको क्लिक करना होगा, तो यहाँ पर हमने सुपर ट्रेंड को क्लिक किया, तो जब हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि ये ना पूरा ओवरव्यू नीचे आपको यहाँ पर दिखेगा। Net profit nine zero four point two point six zero I N R, total close trade है one zero eight, percentage of profit है चालीस परसेंट, और प्रॉफिट फैक्टर आपका ये है, मैक्सिमम ड्रॉडाउन कितना रहा है, एवरेज ट्रेड कितने रुपए का प्रॉफिट हुआ है, और एवरेज कितनी बार्स में ट्रेड आया है, ये सब है यहाँ पर दिया हुआ लिस्टेड में। और इसकी हिस्ट्री अगर आप देखना चाहते हैं तो ये ग्रॉस प्रॉफिट कितना हुआ, ग्रॉस लॉस कितना हुआ, सारा है। और ट्रेड्स लिस्ट की ट्रेड्स है, मतलब ट्रेड्स की लिस्ट है, जो भी ट्रेड कब कब हुई कब कब नहीं हुई। उसके अलावा अगर आपको इसकी सेटिंग चेंज करनी है तो आप यहाँ ऊपर जो ये सेटिंग का ऑप्शन आता है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसको आप अपने हिसाब से सेट कर देंगे। जैसे दस चार करना है तो दस चार करेंगे, दस चार के हिसाब से फिर आपको ये ओवरव्यू दिखाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए वो fourteen thousand six forty I N R का प्रॉफिट दिखा रहा है। यहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस आप देख सकते हो कि ये दिखा रहा है कि ट्रेडिंग रेंज जो है नौवां महीना दो हज़ार तेईस से लेके बारहवें महीना तक है, ठीक है। यहाँ पर ये सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। तो इस तरीके से आप सारी सेटिंग वगैरह चेंज करके अपने हिसाब से इसको देख सकते हो कि भाई कौन सी स्ट्रेटजी पे कौन से पैरामीटर पे आपको प्रॉफिट हो रहा है ज़्यादा। जैसे मैं इसको और चेंज करता हूँ तो उसके हिसाब से ये हमें बताएगा। तो अलग-अलग पे देख सकते हो जिस पे आपको लगता है कि भाई इस वाली सेटिंग पे मुझे अच्छा परफॉर्म कर रहा है, आप उस पर उसको अप्लाई कर सकते हो। तो हर एक के हिसाब से आपको अलग-अलग फैक्टर्स, अलग-अलग प्रॉफिट एंड लॉस वगैरह दिखाता रहेगा। तो बहुत ही आसान है तरीका, आप स्ट्रेटजी टेस्टर पे इसको रन कर सकते हो। यहाँ पर स्ट्रेटजी टेस्टर मिलता है, नीचे आप देखोगे यहाँ पर आपको स्ट्रेटजी टेस्टर का ऑप्शन आता है। वहीं पे अगर आपको किसी भी इंडिकेटर का सोर्स कोड चाहिए तो आप यहाँ सोर्स कोड पे लिख क्लिक करोगे तो यहाँ पर इसने दिखाया हुआ है, ये नीचे आप देख देख सकोगे जितना भी लिखा हुआ है सब सोर्स कोड है इसका। इसको आप कॉपी करके यूज़ कर सकते हो। या फिर अगर मान लीजिए आपके पास कोई स्ट्रेटजी है और आपने यहाँ पर सिर्फ चेक कर लिया, आपको लगा कि भाई ये प्रॉफिटेबल है और अब मुझे इस पर Algo Trading स्टार्ट करनी है, तो आप AlgoCrab का हमारे प्लेटफॉर्म का यूज़ करके Algo Trading स्टार्ट कर सकते हो। प्रोसेस बहुत सिंपल होता है। आपको Trading व्यू का प्रो सब्सक्रिप्शन लेना होता है और उसके बाद आपको हमारे प्लेटफॉर्म पर एक ब्रिज का सब्सक्रिप्शन लेना होता है। उसके बाद आपका ट्रेड ऑटोमेटिकली होता रहता है। इसमें आपको वीपीएस यानी वर्चुअल प्राइवेट सर्वर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बिकॉज ये वेब बेस्ड सॉफ्टवेयर है। तो जब आप इसमें क्रिएट अलर्ट करते हो तो वो इनके सर्वर पे जाके स्टोर हो जाता है और वो ऑटोमेटिक ट्रेड करते रहता है।
सेकेंडली, आपके पास मान लो कि कोई स्ट्रेटजी नहीं है और आपके पास कोई जस्ट एक आइडिया है कि भाई ऐसा ऐसा होगा तो मैं जो है ट्रेड करूँगा, उस चीज़ के लिए भी आप जो है हमारे को कांटेक्ट कर सकते हो। हमारे ईमेल एड्रेस पे आप हमें मेल करेंगे अपना स्ट्रेटजी का डॉक्यूमेंट, लाइक उसमें आप ये भेजेंगे हमें कि आपको बाय सेल कितने पे करना है या क्या आपकी बाय करने की कंडीशन है। जैसे मान लीजिए आप चाहते हो मूविंग एवरेज और आरएसआई दोनों को मिला के करना है या एमएसीडी आरएसआई मिला के करना है या कोई भी अलग स्ट्रेटजी इंडिकेटर कोई भी चीज़ आपको बनानी है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम लोग आपको उसका कोटेशन दे देंगे और साथ ही साथ उसको कोड करके दे देंगे। नॉमिनल कॉस्ट पर आपको वो सब चीज़ों की सर्विसेज मिल जाती हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो बस मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आपको स्ट्रेटजी टेस्टिंग करनी है तो आप इजीली कर सकते हो Trading व्यू का इस्तेमाल करके। आपको यहाँ पर वाइड रेंज ऑफ इंडिकेटर्स मिल जाते हैं जो बेसिक इंडिकेटर यूज़र्स हैं। अगर आप बेसिक नहीं यूज़ करते, एडवांस कोई इंडिकेटर यूज़ करना चाहते हैं तो आप हमसे बनवा सकते हो। हम स्ट्रेटजी की फॉर्मेशन में उसको बना देंगे, फिर उसको आप यहाँ अप्लाई करके उसकी स्ट्रेटजी टेस्टिंग कर सकते हो। आपको लगे कि वो अच्छा जा रहा है तो फिर हम उसको स्टडी में कन्वर्ट करके दे देंगे, आप उनको Algo Trading के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे, आपको पूरा समझ में आ गया होगा। फिर भी इन एनी केस आपको कोई डाउट रहता है, आपकी कोई दिक्कत समस्या बनती है तो आप हमें हमारे दिए हुए नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएंगे। मिलता हूँ फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.